नमस्कार, मैं हूं डेज़ी और आपका स्वागत है Gupshup News पर। bollywood एक्ट्रेस rekha सैंसठ साल की हो गई, लेकिन उनकी खूबसूरती, ग्रेस और जादू अभी भी लोगों के सिर चढ़कर बोलता है। उन्होंने 1970 में फिल्म सावन भादो से हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में डेब्यू किया था। इसके बाद नमक हराम, नागिन, जानी दुश्मन, सिलसिला, इजाज़त, उमराव जान, खून भरी मांग और जुबैदा जैसी कई बेहतरीन फिल्में दी। rekha की जोड़ी सबसे ज़्यादा अमिताभ बच्चन के साथ हिट रही। उनकी ऑफ स्क्रीन नज़दीकी भी बेहद चर्चा में रही और आज तक लोग इसमें काफ़ी दिलचस्पी लेते हैं। एक इंटरव्यू के दौरान rekha ने बताया था कि अमिताभ बच्चन के सामने खड़े रहना आसान नहीं। amitabh बच्चन की तारीफ करते हुए उन्होंने बताया था कि पहली फिल्म करते वक्त उनको देखकर वे अपने डायलॉग्स भूल जाती थी। रिपोर्ट्स के मुताबिक जया और rekha एक ही बिल्डिंग में रहती थी। दोनों के बीच काफ़ी अच्छी दोस्ती थी। rekha जया को दीदी भाई कहकर बुलाती थी। जया उस वक्त अमिताभ बच्चन के साथ डेटिंग कर रही थी। उन्होंने बिग बी को rekha से मिलवाया था। एक वक्त था जब rekha और अमिताभ बच्चन के इश्क के चर्चे सुर्खियों में थे। जया बच्चन इसको लेकर काफ़ी परेशान भी थी। शादीशुदा अमिताभ बच्चन के लिए rekha जहां अक्सर अपने प्यार का इजहार करती रहीं, वहां बिग बी भी हमेशा इस मामले में खामोश रहे। रिपोर्ट्स की माने तो जया बच्चन ने भी इन खबरों को काफ़ी अच्छी तरह हैंडल किया। नीतू सिंह ऋषि कपूर की शादी में जया अमिताभ साथ पहुंचे। rekha शादी में थोड़ी देर से पहुंची। उन्होंने खूबसूरत साड़ी पहन रही थी और बड़ी बिंदी लगा रखी थी, लेकिन एक चीज़ जिसने सबका ध्यान खींचा वो था rekha की मांग का सिंदूर। उनका सिंदूर देखकर सबके मन में सवाल थे। वहीं रिपोर्ट्स की माने तो जया बच्चन काफ़ी देर खुद को संभालती रही और आखिरकार रो पड़ी। हालांकि rekha से जब इस पर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा था कि वह शूटिंग से आ रही हैं, जिस वजह से सिंदूर लगा रहा होगा। rekha अब भी सिंदूर लगाती हैं और बताती हैं कि उनके शहर में सिंदूर लगाना फैशन है। उन्नीस सौ चौरासी में फिल्मफेयर को दिए इंटरव्यू में rekha अमिताभ के रिश्ते पर खुलकर बोली थी। अमिताभ बच्चन उनसे कोई रिश्ता होने से इनकार करते थे, जबकि वे हमेशा खुलकर इजहार। इस पर rekha ने कहा था, उन्हें ऐसा क्यों नहीं करना चाहिए। उन्होंने अपनी इमेज, अपने परिवार और अपने बच्चों को प्रोटेक्ट करने के लिए ऐसा किया। मुझे लगता है कि ये बेहद खूबसूरत है। मुझे परवाह नहीं कि लोग क्या सोचते हैं। लोगों को उनके लिए मेरे प्यार और मेरे लिए उनके प्यार का पता क्यों होना चाहिए। मैं उनको प्यार करती हूँ और वह मुझसे, बस। rekha ने यह भी कहा था कि अगर उन्होंने प्राइवेट में ऐसा रिएक्शन दिया होता तो मुझे निराश होती, लेकिन क्या उन्होंने ऐसा किया तो क्या फ़र्क पड़ता है उन्होंने पब्लिक में क्या कहा। मिस्टर बच्चन पुराने विचारों के हैं, वे किसी को हर्ट नहीं करते तो पत्नी को क्यों करेंगे।
वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए धन्यवाद।